नमस्कार, मैं doctor Arif Ali Khan, additional director liver transplant H P B and gastro surgery, Venkateshwar hospital, Dwarka, New Delhi. आज हम बात करेंगे liver transplant के बारे में। मोस्ट कॉमन कॉज इंडिकेशन जो है liver transplant का वो क्रॉनिक liver disease होता है, uh, जिसमें कि लिवर जो है सख्त हो जाता है, cirrhosis बोलते हैं हम इसको। uh, उसके बाद uh, कुछ दवाओं या वायरल इन्फेक्शन की वजह से जब लिवर में ख़राबी आती है तो जिसको हम बोलते हैं acute liver failure, this is the second most indication common indication for liver transplant. इसके अलावा कई कारण ऐसे होते हैं जो कि बच्चों में अलग, बड़ों में अलग, uh, जिसके लिए हमें ट्रांसप्लांट की आवश्यकता पड़ सकती है। सो मोस्ट कॉमन कॉज की अगर बात करें, जो cirrhosis है, क्रॉनिक liver disease, वो दो प्रकार के रहते हैं, कंपनसेटेड cirrhosis, डिकम्पनसेटेड cirrhosis. तो कंपनसेटेड cirrhosis में ये होता है कि लिवर सख्त हो गया है, cirrhosis डेवलप हो गया है, लेकिन अभी पेशेंट को सिम्टम्स डेवलप नहीं हुए हैं, तो उस परिस्थिति में हम सिर्फ मेडिसिन पे मरीज़ को ट्रीट करते हैं। जब मरीज़ को सिम्टम्स डेवलप हो जाते हैं तो हम उसको डिकम्पनसेटेड स्टेट में बोलते हैं। अब अगर हम बात करें कि सिम्टम्स क्या क्या होते हैं डिकम्पनसेशन में, तो मरीज़ को पीलिया हो सकता है, आंखों में पीलापन होना या पेशाब पीला जाना, पेट में पानी भरना, पेट में जो पानी भरता है उसमें बार बार इन्फेक्शन होना या उसको निकालने की आवश्यकता पड़ना, खून की उल्टी होना या लैट्रिन काली जाना, cirrhosis की वजह से जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो दिमाग पे असर कर सकते हैं, जिसको हम हेपेटिक एनकेफेलोपैथी बोलते हैं, तो मरीज़ खुमारी में जा सकता है, बेहोशी में जा सकता है, किडनी पे असर पड़ सकता है जिसको हम बोलते हैं हेपेटोरिनल सिंड्रोम, और लास्टली लिवर में ट्यूमर डेवलप हो जाना। सो, ये सारे फैक्टर्स जो हैं डिकम्पेंसेशन में आते हैं। तो किसी मरीज़ को एक या कोई भी कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स हो सकता है जो ट्रांसप्लांट का एक इंडिकेशन बनता है। सो, ऐसा नहीं है कि अगर मरीज़ डिकम्पनसेट हो गया है तो that is the end of the road. इसका ट्रीटमेंट संभव है ट्रांसप्लांट के द्वारा। इनिशियल ट्रीटमेंट मेडिसिन से होता है, जितना हम स्टेबलाइज करते हैं करते हैं, लेकिन हाँ, जब एक स्टेज पहुंच जाती है तो फिर ट्रांसप्लांट ही एक ऑप्शन बचता है। liver transplant के रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। अगर हम क्रॉनिक liver disease की बात करें तो success rate is around ninety five to ninety six percent, जो कि थोड़ा कम हो जाता है एक्यूट लिवर फेलियर में, जो कि पचहत्तर से अस्सी परसेंट के करीब होता है। ऐसा नहीं है कि ट्रांसप्लांट होने के बाद मरीज़ अपनी नॉर्मल एक्टिविटी नहीं कर सकता, he can live a normal life. वो अपना डेली रूटीन, अपना जॉब, अपनी हॉबीज़ को नॉर्मली परस्यू कर सकता है। एंड अगर किसी मरीज़ को ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है तो definitely he should go for a liver transplant if it is indicated. Thank you.